Hello students, welcome to IFS. My name is Ajay Kumar, your commerce educator. और आज की कॉन्सेप्चुअल लर्निंग के सीरीज़ में हम लोग ethics in research के बारे में जानेंगे। बेसिकली क्या research ethics क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है और क्यों हमको कैरी ऑन करी जानी चाहिए हमारे रिसर्च के इन प्रोसेस में। सो, देखो, ethics required in research. Ethics can also be defined as the norms of the conduct. किस तरीके से आप अपने रिसर्च को कंडक्ट करते हो उनके बेसिकली नॉर्म्स के बारे में दिया गया है, रूल्स वगैरह। Ethics are the guidelines हो गए, प्रिंसिपल्स हो गए जो कि हमारे हमको अपहोल्ड करके रखने पड़ते हैं, जिनको हम वैल्यू करते हैं basically while we do our research. तो ऑब्जेक्टिव्स की बात करेंगे कि क्या कुछ ऑब्जेक्टिव्स हमको देखने को मिलते हैं research ethics के, तो वहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा। First and broadcast objective is to protect human participant. सबसे पहले सबसे ब्रॉडेस्ट अगर आप बात करोगे ऑब्जेक्टिव की तो क्या होगा, हमारे ह्यूमन पार्टिसिपेंट्स को बचाना। यहाँ पे सेकंड ऑब्जेक्टिव क्या हो जाएगा, इंश्योर करना कि रिसर्च जो है वो कंडक्ट की जा रही है एक ऐसे वे में जो हमारे सारे ही इंडिविजुअल्स जो भी इन्वॉल्व है उनके इंटरेस्ट में होगी, ग्रुप्स या फिर सोसाइटी हमारे पूरी तरीके से एज अ होल को क्या करेगी, बेनिफिट करेगी, उनके इंटरेस्ट में होगी। Then we have finally the third objective, जहाँ पे हम लोग एग्जामिन करते हैं स्पेसिफिक रिसर्च एक्टिविटीज़ को, प्रोजेक्ट करते हैं एथिकल साउंडनेस और इश्यूज़ को ध्यान में रखते हैं, जो कि मैनेजमेंट ऑफ रिस्क होगी, प्रोटेक्शन हो गया, कॉन्फिडेंशियलिटी होगी, प्रोसेस हो गया, इन्फॉर्म्ड कंसेंट वगैरह हो गया, उन सारी चीज़ों की हम लोग ध्यान में रखते हैं। Those are ethic principles. ठीक है जी। तो delimitations are made by researchers with must be mention in the report to describe the boundaries that researchers set for study. और जो बाउंड्रीज सेट करते हैं रिसर्चर अपने रिसर्च स्टडी करते वक्त, उनके बारे में भी उनको क्या करना पड़ेगा, उनके बारे में उनको जानकारी देनी पड़ेगी अपने रिसर्च में, मेंशन करना पड़ेगा अपने रिसर्च में। So those are some of the objectives of research ethics. अब बात कर लेते हैं main approaches to research ethics. हमारे research ethics के क्या कुछ मेन अप्रोचेस हमको देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे पहला हमारा होगा डिओंटोलॉजिकल अप्रोच। डिओंटोलॉजिकल अप्रोच क्या होगा हमारी, कैंशियन ethics हम उसको बोलते हैं, जो कि इमैनुअल कंट ने डेवलप किया था, जो कि एक ethics की एक ब्रांच है जो कि एम्फेसाइज करती है कि एक पर्टिकुलर इंसान की क्या मॉरल ड्यूटीज़ होती है, क्या ऑब्लिगेशंस उनके देखने को मिलते हैं। वो फोकस करते हैं अपने आप बेसिकली इंट्रिंसिकली गुड, अंदर से आना चाहिए कि कोई चीज़ सही है कि गलत है ना, फ़र्क नहीं पड़ता कि कॉन्सिक्वेंसेस कैसे हैं, मतलब बिना ये फ़र्क पड़े कि अच्छा करूँगा तो ये होगा, बुरा करूँगा तो ये होगा, उनके अलावा उन सारी कॉन्सिक्वेंसेस को हटा के हमारे इंटर अंदर से आता है कि कोई चीज़ सही है कि गलत है, हमारे वो मोरल हमको बताते हैं। जैसे कि हम बोलते हैं कि do not murder, some of the obvious ones are do not steal, do not lie, do not break your promises, है ना। ये सारी चीज़ें क्या है, हमको झूठ नहीं बोलना चाहिए, हमको चोरी नहीं करनी चाहिए, हमको मर्डर नहीं करना है, हमको झूठ नहीं बोलना है, प्रोमिसेस नहीं तोड़ने हैं। ये सारी क्या है, हमारे इंट्रिंसिक गुड और बैड की हम लोग बात कर रहे हैं, जो कि हमारे स्पेसिफाइड रूल्स के ऊपर बेस्ड रहते हैं। ठीक है जी। फिर बात करें, so it is about what is right and what is wrong, right.
आगे बात कर लेते हैं हम लोग एथिकल स्केप्टिसिज्म की। यहाँ पे एक दूसरी अप्रोच हमको, यहाँ पे क्या होता है, एथिकल स्टैंडर्ड्स जो कि यूनिवर्सल नहीं होते, कुछ ऐसी चीज़ें जो कल्चरल बेसिस पे डिफर कर सकती है। बेसिकली यहाँ पे आप क्या करते हो, यहाँ पे आपके पर्टिकुलर आपके जो कल्चर रिलेटेड है, आपके टाइम के जो हिसाब से आपको लगते हैं सही है, उनको आप क्या करते हो, उनको आप कैरी ऑन करते हो। ये यूनिवर्सल नहीं होते हैं basically, that's the difference, right. So it states that ethical standards जो होते हैं वो यूनिवर्सल नहीं होते हैं, वो रिलेटिव रहते हैं एक पर्टिकुलर के कल्चरल टाइम के बेसिस पे। यहाँ पे एथिकल स्केप्टिसिज्म मतलब हो गया ओन कल्चर, वंस कल्चर बोलो, कल्चर एंड टाइम के बेसिस पे। ये अलग अलग आपको देखने को मिल सकते हैं, यूनिवर्सल नहीं देखने को मिल सकते। So this is based on relativism. ये किसके ऊपर है, रिलेटिविज्म। मैं किससे रिलेट कर पा रहा हूँ, मेरे लिए वो अप्रोच हम लोग डिपेंड कर लेते हैं। यहाँ पे यूनिवर्सल वो चीज़ होती नहीं है। फिर बात करते हैं यूटिलिटेरियनिज्म अप्रोच, जहाँ पे हम लोग बेनिफिट्स की बात करते हैं। यहाँ पे decisions regarding ethics in research should be based on an examination and comparison of the cost and benefit. आप कितना कॉस्ट लगा, उससे क्या बेनिफिट आपको देखने को मिला, उनके बेसिस पे आप क्या करते हो, अप्रोच अपनी लेते हो, यहाँ पे डिसीजंस लेते हो। तो बेसिकली दैट इज यूटिलिटी आपको देख रहे हो, आप यूटिलिटी देख रहे हो, बेनिफिट्स आप देख रहे हो, कॉस्ट आप देख रहे हो, उन सारी चीज़ों पे। तो यहाँ पे if the three expected benefits exceed the expected risk, अगर हमारे एक्सपेक्टेड रिस्क से जितना रिस्क हम लोग ले रहे हैं उससे जो बेनिफिट हमको मिल रहा है वो ज़्यादा है, तो हम लोग क्या करेंगे, उसको एथिकल मान लेते हैं। तो ये जो रिस्क बेनिफिट प्रिकॉशन है, एक मॉडर्न वर्जन हो गया हमारे जस्टिफाइंग द मीन्स को। यहाँ पर it has its most direct application, इसको आपको सीधे सीधे इसकी एप्लीकेशन देखने को मिलेगी। Who was exposed to the risk also received the benefits. Ratio की बात करें तो यहाँ पे the ratio is more difficult to justify when the participants are subject to potential harm. जब आप पार्टिसिपेंट्स को पोटेंशियल हार्म, जब उनको अच्छा खासा हार्म उनको देखने को मिल सकता है, जहाँ पे बेनिफिट जो है वो डायरेक्टली हम क्या करते हैं, इंडिविजुअल्स के साथ लगा रहे हैं, सोसाइटी के साथ लगा रहे हैं, वहाँ पे हम क्या बात कर रहे हैं, यूटिलिटेरियनिज्म अप्रोच की बात कर रहे हैं, जहाँ पे कॉस्ट एंड बेनिफिट की हम लोग बात कर लेते हैं। अब बात कर लेते हैं टियोलॉजिकल थियरीज की या फिर कॉन्सिक्वेंशलिस्ट थियरीज। यहाँ पे कैसी होगी, जहाँ पे आप कोई चीज़ कर रहे हो तो बेसिकली आपको कॉन्सिक्वेंसेस का पता है। तो यहाँ पे consequentialist theories determine whether something is right or wrong by looking at its consequences. उनसे होने वाले कॉन्सिक्वेंस, उनसे प्रभाव क्या पड़ेगा, है ना। मैंने चोरी करी तो मैं जेल में जा सकता हूँ, वो कॉन्सिक्वेंस है मेरा। तो उन कॉन्सिक्वेंसेस के बेसिस पे आप पता लगाते हो कि कोई चीज़ सही है कि गलत है। That is our consequentialist theories, those are our teleological theories. तो यहाँ पे ethical thing to do is that it has the most consequences, result in the most benefit, happiness, good वगैरह। आप क्या करते हो, उनको अच्छा मान लेते हो, और जो ख़राब चीज़ें होती हैं उनको आप क्या बोल देते हो, रॉन्ग बोल देते हो। So you can try balancing the social norm, इन तरीके से आप सोशल नॉर्म्स को बैलेंस कर पाते हो। अब दो एग्जांपल्स की बात करें यहाँ पे कॉन्सिक्वेंशनलिज्म की, तो यहाँ पे एक यूटिलिटेरियनिज्म देखने को मिलता है और आपको हेडोनिज्म देखने को मिलता है। अगर बात करें यूटिलिटेरियनिज्म की, यहाँ पर आप देखोगे कि यहाँ पे social good, basically overall good की बात कर रहे होते हैं आप, और हेडोनिज्म में आप पर्सनल, आपको अपना खुद का, खुद के बारे में ज़्यादा पड़ा होता है। किस तरीके से यूटिलिटेरियनिज्म देखो कॉन्सिक्वेंसेस को जज करता है कि ग्रेटेस्ट गुड क्या होगा ग्रेटेस्ट नंबर के लिए, सबका भला, है ना। यो हमारा हो गया यूटिलिटेरियनिज्म, है ना। यहाँ पे जेरेमी बेंथम जो होता है उन्होंने वो फाउंडर है हमारे ट्रेडिशनल यूटिलिटेरियनिज्म के। और बात करिए हेडोनिज्म की, हेडोनिज्म क्या हो गया हमारे good if the consequence produce pleasures और अवॉइड पेन। यहाँ पे अगर आपके दर्द को कोई चीज़ रोक रही है या फिर प्लेजर में इंप्रूव कर रही है, प्लेजर ज़्यादा दे रही है आपको, तो आप उसको क्या बोलते हो, हेडोनिज्म बोल देते हो, ठीक है। अब बात कर लेते हैं जस्टिस थियरी की। जस्टिस थियरी हमने किसने दी है, जॉन रॉल्स ने दी थी theory of justice. That is basically it is a theory developed by John Rawls. Theory of justice base किसके ऊपर करती है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट थियरी के ऊपर बेस करती है। रोल्स आर्ग्यू करते हैं कि कैसे इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेस होना माँगता है हमारे स्टेट ऑफ नेचर के हिसाब से, oppose to the following utilitarianism philosophies. ये हमारे जो यूटिलिटेरियनिज्म फिलोसफीज थी उसके उल्टे निकल के आया है। यहाँ पे थियरी ऑफ जस्टिस की बात हुई है, जहाँ पे हम लोग क्या बोलते हैं, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं, इक्वल रिसोर्सेज के डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं, सबको बराबर मिला, ठीक है। It is also known as fairness approach, जिसको हम क्या बोलते हैं, फेयरनेस अप्रोच भी बोल देते हैं। ए थियरी ऑफ जस्टिस क्या करती है, होल्ड करके रखती है सारे इंडिविजुअल को equal right, basic salaries, basic basic liberties आपको देखने को मिलता है, फ्रीडम वगैरह सिमिलर देखने को मिलती है। And they should have the right to opportunities and an equal chance as individuals of similar ability. वहाँ पे आपको equal chance, equal basically justice की बात हो रही है कि सारे लोग बराबर, इक्विटी की बात होती है। अब बात करते हैं थ्री लेवल्स ऑफ ethics की। तो पहला आपको देखने को मिलता है मेटा ethics. मेटा ethics क्या होता है, it investigates whether और where our ethical principles come from and what they mean. हमारे एथिकल प्रिंसिपल्स कहाँ से आते हैं, उनका क्या मतलब है। उसके बाद talks about the nature of ethics and moral reasoning, और बात करते हैं कि हमारे ethics का क्या नेचर है, उनके मोरल रीजनिंग क्या है। उसके बाद they focus on issues of universal truth, ये यूनिवर्सल ट्रुथ के ऊपर फोकस करते हैं, जैसे कि the will of God, the role of reason in judgement, ये सारी चीज़ों की बात हम लोग कर रहे होते हैं मेटा ethics में, बियॉन्ड ethics में बात कर रहे होते हैं हम लोग। फिर बात करें अप्लाइड ethics की, तो अप्लाइड ethics क्या हो गया, attempts to apply ethical theory to real life situation. आप रियल लाइफ सिचुएशंस में ethics को अप्लाई कर रहे हो। ये डील करता है special reals realms of human action की बात करता है, यहाँ पे कंट्रोवर्शियल इश्यूज की बात करता है, जैसे वॉर वगैरह हो गए, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमारी मिल गई हमको अप्लाइड ethics में। फिर नॉर्मेटिव ethics की अगर बात करें तो ये मॉरल थियरी होगी बेसिकली। यहाँ पे study of what makes things good और बैड, यहाँ पे कौन से एक्शन है, मतलब कौन सी चीज़ है जो कि हमारे किसी भी एक्शन को सही या गलत बताती है। यहाँ पे this may involve articulating the good habit that we should acquire, the duties that we should follow, seeks to provide action guides, procedure for answering the practical question. ये सारी चीज़ें हमें किस में आ गई, नॉर्मेटिव ethics में आ गई, क्योंकि मॉरल थियरी की बात करता है। अब हम बात कर लेते हैं एथिकल प्रिंसिपल इन रिसर्च। कौन कौन से रिसर्च में आपको एथिकल प्रिंसिपल्स देखने को मिलते हैं उनकी। तो यहाँ पे देखो, ऑनेस्टी होनी चाहिए, इंटीग्रिटी की बात होती है, ऑब्जेक्टिविटी, बेनिफिशियंस हो गया, मेंटेनिंग मेंटेनिंग कॉन्फिडेंशियलिटी हो गया, फिडेलिटी हो गया, केयरफुलनेस हो गया, openness, respect for intellectual property, transparency, accountability हो गई, रिस्पॉन्सिबल पब्लिकेशन हो गया, नॉन डिस्क्रिमिनेशन वगैरह हो गया, ये सारी चीज़ें।
अब ये सारी रिसर्च इन ethics हम लोग क्यों कर रहे हैं, ethics क्यों रख रहे हैं हमें रिसर्च में, तो बेसिकली डिपेंड करती है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हमको देखने को मिलती है रिलेटेड टू ओवर एथिकल प्रॉब्लम्स हमको देखने को मिलती है, उन्हीं के लिए हमको ethics in research की ज़रूरत है। यहाँ पहला आ गया प्लेजरिज्म। प्लेजरिज्म क्या होता है? किसी और के काम को अपना बताना, किसी और के आइडियाज़, वर्क और वर्ड्स को कॉपी करना, उनको प्रॉपर एक्नॉलेजमेंट ना देना, एट्रीब्यूट ना देना, तो वहाँ पे हम क्या बोलेंगे, हम एकेडमिक इंटीग्रिटी को ब्रीच कर रहे हैं, that is our plagiarism. Coercion की बात करें तो यहाँ पे फोर्सफुल की बात हो रही है, यहाँ पे आप फोर्स लगा रहे हो, किसी को कंपल कर रहे हो, क्या कर रहे हो, मैनिपुलेट करने के लिए आप इंडिविजुअल्स को, अगर वो कर रहे हो तो आप कोअर्जन हो गया। ब्रीच ऑफ कॉन्फिडेंशियलिटी, यहाँ पर आप किसी के इन्फॉर्मेशन वगैरह के साथ, पर्सनल इन्फॉर्मेशन के साथ क्या कर रहे हो, खेल रहे हो, उसको लीक कर रहे हो, उनके सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को आप क्या कर रहे हो, कॉन्फिडेंशियल करके नहीं रख रहे, प्राइवेसी नहीं दे रहे उनको। फिर बात करते हैं बेनिफिसेंस की, तो बेनिफिसेंस क्या हो गया, एथिकल प्रिंसिपल हो गया, ताकि हम एक्ट कर सके best interest of individuals. Beneficence में हम लोग क्या कर रहे हैं, किसी इंडिविजुअल्स के बेसिस के बेस्ट इंटरेस्ट में के बिहाफ में काम कर रहे होते हैं और वेलबींग प्रमोट कर रहे होते हैं। फिडेलिटी क्या हो गया, it refers to the ethical principle of being faithful. Faithful होना, लॉयल होना, कीपिंग कमिटमेंट्स वगैरह करना, वो हमारा होता है फिडेलिटी। ठीक है जी, ये सारी चीज़ें हमको देखने को मिली कहाँ पर, हमारे एथिकल प्रिंसिपल्स के रिसर्च में। अब बेसिकली एथिकल प्रॉब्लम्स हमको देखने को मिले हमारे ethics in research में। सो, कौन कौन से देखने को मिले हमें, प्लेजरिज्म हो गया, कोअर्जन हो गया, ब्रीच ऑफ कॉन्फिडेंशियलिटी हो गया, बेनिफिशेंस हो गया, फिडेलिटी हो गया, ये सारी चीज़ें। ठीक है, तो इसलिए हमको बहुत इंपॉर्टेंट है क्या करना, प्रॉपर ethics को फॉलो करना वाइल कंडक्टिंग रिसर्च। अच्छे खासे प्लेजरिज्म, अगर आप किसी चीज़, किसी काम, किसी और के काम का इस्तेमाल कर रहे हो तो उनको प्रॉपर क्या देना, <clears throat> एट्रीब्यूशन देना, उनका नाम एक्नॉलेजमेंट देना उनको, वो सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है अपने रिसर्च के अंदर। So that was all in today's session. ये हमारे UGC NET exclusive live batch आपको देखने को मिलता है पेपर वन के, जो जहाँ पे आपको live batch, mock test, unit test और डेली प्रैक्टिस पेपर देखने को मिलता है। ये हमारे एक्सक्लूसिव कोर्सेज पे फिलहाल आपको थर्टी परसेंट डिस्काउंट देखने को मिलता है if you apply the coupon code I F A S thirty. So make sure to check it out. ठीक है, so you can start up your UGC NET preparations with our IFAS, जहाँ पर आपको फैकल्टी डेमो वीडियोस देखने को मिलती है, एग्जाम्स के बारे में सारी चीज़ें देखने को मिलती है, सिलेबस के बारे में पिछले प्रीवियस दो साल के क्वेश्चन पेपर, उनके एनालिसिस, कट ऑफ कितनी रही है प्रीवियस दो सालों में, वो सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है एक ही जगह पर। That is our IFAS, where learning meet success. This is our Q R code where you can download the app अपने दोनों ही चैनल पर, बेसिकली एप्पल स्टोर पे, और अगर आपके पास एंड्रॉयड है तो एंड्रॉयड फ़ोन पर, दोनों पे ही आपको अगर आप स्कैन करते हो तो आप रिडायरेक्ट हो जाते हो अपने IFAS के डाउनलोडिंग पेज पर। So make sure to download it and join our IFAS. I'll be seeing you in the next session. Until then, please take care of yourself and keep learning. Thank you.